नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है उत्तर प्रदेश पैरामेडिकल एडमिशन फॉर्म 2021 के में। आप सभी का स्वागत भी है हमारे चैनल Swara Unacademy Classes पर। इसकी जो फॉर्म की लास्ट डेट है वो हम आपको सबसे पहले बता दें, 6 दिसंबर है इसकी फॉर्म भरने की। सामने स्क्रीन पर ही आपको नज़र आ रहे हैं कितने पैरामेडिकल कोर्सेस हैं। बीएससी ऑपरेशनल थिएटर टेक्निक्स यानी BOTT, बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपी यानी BPT, BSc medical laboratory techniques BMLT, bachelor of audiology speech language pathology यानी BASLP, BSc optometry, BSc radiological imaging techniques यानी BRDIT। इतने सारे कोर्सेज आपको, पाँच कोर्सेज आपको, छः कोर्सेज मिलते हैं यहाँ पर आ, जो है इस पर्टिकुलर एक फॉर्म के अंतर्गत। तो आइए हम आपको एक एक करके सारी चीज़ों को एक्सप्लेन करते हैं, कौन सी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, कैसे आप फॉर्म भरेंगे, एक एक चीज़ को क्लियर करेंगे। देखिए हम आ गए हैं यहाँ पर official website Atal Bihari Vajpayee medical university Uttar Pradesh. आज सैटरडे का दिन है, आज है नवंबर 6 और हम इस टाइम में वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। आप देखिए A M U A Atal Bihari Vajpayee medical university medical exam, ये होम पेज है इसका। इसमें आप सभी लोगों ने बी एस सी नर्सिंग का फॉर्म अप्लाई कर चुके होंगे। सभी लोग अब बाकी एग्ज़ाम का वेट कर रहे हैं, एडमिट कार्ड का वेट कर रहे हैं। नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो पैरामेडिकल कोर्सेस आपको मिलते हैं। यहाँ देखिए दो मेथड हैं, दोनों फॉर्म हैं एक ही वेबसाइट पर। तो एक आपको इन कोर्सेज़ के लिए मिलेगा। अगर आप इन कोर्सेज़ में से किसी एक कोर्स को करना चाहते हैं तो आपके लिए व्यू डिटेल्स यहाँ पर मिलेगी। अगर आप इन कोर्सेज़ में करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर इस व्यू डिटेल्स में जाना होगा। तो आप यहाँ से जाकर इस जगह पर व्यू डिटेल करेंगे। तो एक एक करके हम देखेंगे। पहले हम इस पर्टिकुलर वीडियोस में देखेंगे, पहले हम इसकी बात करेंगे, फिर उसके बाद हम इसकी बात करेंगे। तो एक एक करते हैं। सबसे पहले हमने पर्टिकुलर इस वाले को टिक किया, पैरामेडिकल जो है फॉर्म भरने के लिए। तो यहाँ पर डिटेल आप पाएंगे। तो देखिए ये डिटेल है, 3 नवंबर से ये शुरू हो रहा हुआ है, 6 दिसंबर तक ये फॉर्म भरा जाएगा। इसकी आप 6 दिसंबर तक लास्ट डेट फॉर एप्लीकेशन है यहाँ पर। इसकी जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो आप सभी लोग देख सकते हैं, एक हज़ार रुपये जनरल ओबीसी के लिए और आठ सौ रुपये एस सी एस टी के लिए। इसका जो इन्फॉर्मेशन वाउचर है वो आपको हमारी टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगा, बाकी आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। तो क्लियर हो गया हुआ।
अब आप इसे रजिस्ट्रेशन कहाँ से करेंगे, ये तो मेन बिंदु हो गए इसके। यहाँ देखिए न्यू एप्लीकेंट रजिस्टर्ड हियर यहाँ पर लिखा हुआ है और ये इतने सारे कोर्सेज हैं जो हमने आपको स्टार्टिंग में ही आ, क्लियर कर दिए हैं। उनमें से आप जिसमें अप्लाई करना चाहते हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ हमने न्यू एप्लीकेंट रजिस्टर्ड हियर पर क्लिक किया तो देखिए नया इंटरफेस आपके लिए ओपन होगा और उस इंटरफेस में आप अपना mobile number, email, confirm email, high school, intermediate, password, ये सारी चीज़ें आप भरकर आप आगे की तरफ अब बढ़ सकते हैं। तो ये रजिस्ट्रेशन करने का तरीका होगा यहाँ पर। उम्मीद करते हैं आप इसे आसानी से समझ गए होंगे। इसी तरीके से अगर हम बात करते हैं सेम पैटर्न पर, तो यहाँ आप देखिए दूसरे जो पैटर्न हमारा है बात करने का, उसमें आप देखेंगे इन पैरामेडिकल कोर्सेज के लिए तो यहाँ पर आपको व्यू करना होगा। इस व्यू पर जाएंगे तो आपके लिए नया इंटरफेस ओपन होगा, बिल्कुल हूबहू होगा, बस यहाँ कोर्सेस अलग हो जाते हैं, बाकी सेम टाइम डिटेल्स और बाकी चीज़ें सेम हैं। यहाँ पर फीस भी सेम है जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस है, और यहाँ पैरामेडिकल जो बाउचर है आपका, जो इंफॉर्मेशन बाउचर है, वो भी यहाँ पर ही सेम पोजीशन में आपको मिलेगा। ये एडवर्टाइजमेंट है, बाकी डिटेल्स यहाँ पर टेंटेटिव दी गई हैं। ऊपर से आप नीचे जब स्क्रॉल करते हैं तो आपको यहाँ पर न्यू एप्लीकेंट मिलता है। इस न्यू एप्लीकेंट पे आप जैसे ही टिक करेंगे तो आपको ऑप्टोमेट्री के लिए और रेडियोलॉजिकल के लिए सेम पैटर्न यहाँ फॉर्म भरने का आपको मिलेगा। आप यहाँ से क्रिएट करके आसानी से आगे की तरफ मूव कर सकते हैं। तो ये जो मुख्य बिंदु हैं इन पर आप सभी लोगों ने देख लिया है, एक एक करके चीज़ों को समझ लिया है कि किस प्रकार आपको क्या आ, करना है। अगर आप हम आपको एक जो है इसका पूरा का पूरा पीडीएफ जो है डाउनलोड करके दिखाते हैं और आप आसानी से चीज़ों को समझेंगे उससे। देखिए ये Atal Bihari Vajpayee medical university Uttar Pradesh combined paramedical entrance 2021, ये इसका इन्फॉर्मेशन वाउचर है। थ्री ऑब्लिक फोर ईयर के कोर्सेस हैं, जिसके जो कोर्सेस हैं तो यहाँ पर इन कोर्सेस की हम बात कर रहे हैं। इसका दूसरा फॉर्म आप डाउनलोड करेंगे जाकर वेबसाइट से या हमारे टेलीग्राम चैनल से, तो वहाँ बाकी डिटेल्स लगभग सेम पैटर्न्स हैं, सेम चीज़ें हैं, कहीं डिफरेंस नहीं है। जो in no application form shall be receive by post, यानी ऑनलाइन फॉर्म आपको भरना है। एक हज़ार रुपये अनरिजर्व के लिए, आठ सौ रुपये एस सी एस टी के लिए, State Bank of India fee collect link के थ्रू आप यहाँ पेमेंट देंगे। तो यहाँ कुछ एग्जामिनेशन जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, तीन नवंबर से शुरू, एक दिसंबर इसकी लास्ट डेट है फॉर्म भरने, पेमेंट देने की, छः दिसंबर है इसकी लास्ट फॉर्म भरने की डेट। मेरिट लिस्ट इसकी डिक्लेयर की जाएगी आपको दस दिसंबर को, तो यानी merit list can be seen on website, तो यहाँ पर आप देख पाएंगे। तो ये इसकी पूरी की पूरी डिटेल होगी। कोर्स सीट एलिजिबिलिटी सभी की अलग-अलग यहाँ पर प्रोवाइड कराई गई है। आप देख सकते हैं किसकी कितने साल की कोर्सेस है, कुछ थ्री ईयर के, कुछ फोर इयर्स के और six month internship, three three years के, सभी के अलग-अलग हैं। आपको रजिस्ट्रेशन करना है, पेमेंट करना है, फिर उसके बाद पेमेंट डिटेल्स एंट्री करनी है।
जो आपको सीट्स के बारे में ब्यौरा अगर आपको चाहिए तो सीट्स का ब्यौरा जो यहाँ results of entrance shall be available on at the website of university पे रहेगा। डिस्ट्रीब्यूशन सीट्स के बारे में इन्होंने बताया है कि seats matrix will be displayed before counselling, यानी काउंसलिंग के टाइम में आपको ये प्रोवाइड कराया जाएगा। अब यहाँ पर आप आगे फाइनल मेरिट और बाकी चीज़ें यहाँ पर देख सकते हैं। Tentative date of first counselling 15 दिसंबर रहेगी, last date of up to third counselling, तो ये सारी चीज़ें हैं। आपको 50 रुपीज़ का जो है 500 रुपीज़ का सबमिट करना होगा काउंसलिंग के टाइम में, और सेपरेट अमाउंट 5000 रुपये in favour of Atal Bihari Vajpayee medical university has to be deposit by the candidates for allotment of seats. 5000 का आपको अलग से पेमेंट करना होगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक एक क्लियर करके प्रॉस्पेक्टस में बताया गया है। आप एक एक करके डाउनलोड कर सकते हैं, चीज़ों को समझ सकते हैं। आपको अगर कोई सवाल है आपके दिमाग में या जो उठ रहा है इस वीडियो को देखने के बाद, तो कमेंट बॉक्स में बताएं या हमारे टेलीग्राम चैनल पर आएँ, वहाँ से भी बता सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आप चीज़ों को बेहतर तरीके से समझ गए होंगे। एक बार आप पुनः कुछ चीज़ों को देख सकते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट होता है किसी भी इम्पोर्टेंट डेट्स को ध्यान में रखना, जो कि 3 नवंबर से शुरू होकर 1 दिसंबर तक आप फॉर्म का पेमेंट कर सकते हैं और फिर 6 दिसंबर इसके लास्ट डेट होगी। मेरिट लिस्ट चांसेस रहेंगे 10 दिसंबर को आने की और पहली काउंसलिंग 15 से आने की काउंसलिंग के चांसेस रहेंगे। तो इस तरीके से आप पूरी चीज़ों को क्लियर कर पाएंगे। मिलते हैं, उम्मीद करते हैं इसी के साथ आज के इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।